नमस्कार, दोपहर समाचार में आपका स्वागत है। मुख्य समाचार। केंद्र ने बिजली क्षेत्र में सुधारों की गति तेज करने के लिए 12 राज्यों को वित्तीय सहायता उपलब्ध कराई। वायुसेना प्रमुख वी.आर. चौधरी ने संभावित युद्धों से मुकाबले के लिए विकसित दृष्टिकोण का आह्वान किया। राष्ट्रीय अन्वेषण अभिकरण ने प्रवीण नेतारू हत्याकांड के सिलसिले में फरार तीन संदिग्धों के घरों पर बेंगलुरु में छापेमारी की। क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटीरैंकिंग में आईआईटी बॉम्बे भारत में शीर्ष पर और विश्व में एक सौ उनचासवें स्थान पर। लद्दाख में वार्षिक हेमिस मठ महोत्सव धार्मिक आस्था और उल्लास के साथ आरंभ। और दक्षिण कोरिया के बुसानमें एशियाई कबड्डी प्रतियोगिता में भारत ने जापान को बासठ अठारह से हराया। दोपहर समाचार के साथ मैं देवेंद्र त्रिपाठी। केंद्र ने 12 राज्यों को बिजली क्षेत्र में सुधार तेज करने के लिए वित्तीय प्रोत्साहन दिया है। वित्त मंत्रालय ने बताया कि इन राज्यों को बिजली क्षेत्र में सुधार के लिए छियासठ हजार करोड़ रुपए से अधिक की राशि मिलेगी। इन राज्यों में उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल, राजस्थान, तमिलनाडु, केरल, मणिपुर और आंध्र प्रदेश शामिल हैं। वित्तीय प्रोत्साहन का मुख्य उद्देश्य बिजली क्षेत्र में संचालनगत और आर्थिक दक्षता में सुधार तथा बिजली उपभोग के लिए बिल भुगतान में निरंतरता है। मंत्रालय ने बताया कि बिजली मंत्रालय की सिफारिशों के आधार पर वर्ष 2021-22 और 2022-23 में 12 राज्य सरकारों में किए गए सुधार कार्यों की मंजूरी दी गई है। पिछले दो वित्त वर्षों में इन राज्यों को अतिरिक्त ऋण के जरिए छियासठ हजार चार सौ तेरह करोड़ रुपए का वित्तीय संसाधन बढ़ाने की भी अनुमति दी गई है। वित्तीय वर्ष 2023-24 में राज्य सुधारों के लिए अतिरिक्त ऋण सुविधा स्वतः ले सकते हैं। मंत्रालय ने कहा कि राज्यों को इन सुधार कार्यों के लिए एक लाख तैंतालीस हजार करोड़ रुपए से अधिक राशि प्रोत्साहन के रूप में उपलब्ध कराई जाएगी। देश में पिछले नौ वर्षों में राष्ट्रीय राजमार्गों की कुल लंबाई करीब उनसठ प्रतिशत बढ़ गई है। राजमार्गों के इस विस्तार से अमरीका के बाद अब भारत में सड़कों का दूसरा सबसे बड़ा नेटवर्क है। सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने ये जानकारी दी। श्री गडकरी ने कहा कि फास्टैग के प्रयोग से सत्तर हजार करोड़ रुपए की बचत हुई है। ये बचत टोल प्लाजा पर प्रतीक्षा में बर्बाद होने वाले ईंधन की खपत कम होने से हुई है। जनवरी 2021 से वाहनों के लिए फास्टैग अनिवार्य कर दिया गया था। फास्टैग रेडियो फ्रीक्वेंसी पहचान प्रौद्योगिकी के जरिए उपभोक्ताओं को टोल प्लाजा पर बिना प्रतीक्षा किए सुगम और सहज रूप से आगे निकलने में मदद करता है।
खान मंत्री प्रहलाद जोशी आज देश के महत्वपूर्ण खनिजों की पहली सूची जारी करेंगे। सूची का उद्देश्य आयात निर्भरता को कम करना, आपूर्ति श्रृंखला को मजबूत करना और भारत के नेट जीरो कार्बन उत्सर्जन का लक्ष्य हासिल करना है। ये सूची विभिन्न उद्योगों के लिए महत्वपूर्ण खनिजों को प्राथमिकता देगी और खनन क्षेत्र में नीति निर्माण तथा निवेश निर्णयों के लिए एक रूपरेखा के रूप में काम करेगी। वायुसेना अध्यक्ष air chief marshal वी.आर चौधरी ने भविष्य की सैन्य तैयारियों के लिए विकसित दृष्टिकोण अपनाने पर बल दिया है। उन्होंने प्रौद्योगिकी में तेजी से हो रही प्रगति और भविष्य के संभावित युद्धों से प्रभावी मुकाबले के लिए दूरदर्शी दृष्टिकोण का आह्वान किया है। नई दिल्ली में एक संगोष्ठी में वायुसेना प्रमुख ने कहा कि नई प्रौद्योगिकी के असर से सैन्य क्षेत्र में नए निवेश पर विचार करना जरूरी हो गया है। उन्होंने कहा कि युद्धों के तरीके में लगातार आ रहे बदलावों के बावजूद मानवीय प्रयास विकसित होते रहेंगे। उन्होंने अगले कुछ वर्षों में तेजी से बदल रही प्रौद्योगिकी के अनुरूप सैन्य अधिकारियों को नए सिरे से प्रशिक्षित करने पर बल दिया। ये समाचार हमारी website news on A I R dot com slash Hindi और हमारे mobile app news on A I R पर भी उपलब्ध हैं। दोपहर समाचार में आपका फिर स्वागत है। राष्ट्रीय अन्वेषण अभिकरण ने कर्नाटक में भारतीय जनता पार्टी युवा मोर्चा के सदस्य प्रवीण नेतारू की हत्या के मामले में तीन संदिग्ध लोगों के घरों पर छापे मारे हैं। कोडागू और दक्षिण कन्नड़ जिलों में छापे मारे गए। जांच में अनेक इलेक्ट्रॉनिक उपकरण और दस्तावेज बरामद किए गए हैं। इन तीनों पर नेतारू के हत्यारों को कर्नाटक और तमिलनाडु के विभिन्न स्थानों पर शरण देने का आरोप है। इस मामले के पांच अन्य आरोपी अभी तक फरार हैं। पिछले वर्ष जुलाई में दक्षिण कर्नाटक जिले में प्रवीण नेतारू की कथित रूप से Popular Front of India PFI कार्यकर्ताओं ने हत्या कर दी थी। क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटीरैंकिंग में आईआईटी बॉम्बे को भारत में प्रथम और विश्व में एक स्थान मिला है। आईआईटी बॉम्बे ने उल्लेखनीय प्रदर्शन करते हुए पिछले वर्ष एक स्थान से ऊपर उठकर इस वर्ष एक स्थान प्राप्त किया है। क्यूएस वर्ल्ड रैंकिंग में पहली बार आईआईटी बॉम्बे को शीर्ष 150 विश्वविद्यालयों में स्थान मिला है। केंद्रीय मंत्री राजीव चंद्रशेखर ने वर्ल्ड यूनिवर्सिटीरैंकिंग में आईआईटी बॉम्बे के एक स्थान प्राप्त करने पर प्रसन्नता व्यक्त करते हुए कहा कि आज भारत के विश्वविद्यालय विश्व स्तर में गिने जाते हैं।
This year in 2024, 45 universities, Indian universities have made it to the ranking. Last year it was 41 in India and 275% growth has happened in the last nine years in terms of the number of Indian universities that are now in the world university. It is clear that the Prime Minister's vision of empowering our youth starts with education and universities being reformed and improved. The national education policy that is now creating more and more opportunities for our youth. And the important part of the rankings are that in Asia, Indian universities are seen from an employer reputation point of view as the best.
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि भारत में समान नागरिक संहिता की आवश्यकता है। देश विभिन्न समुदायों के लिए अलग अलग कानूनों की दोहरी प्रणाली से नहीं चल सकता है। भोपाल में कल भारतीय जनता पार्टी के मेरा बूथ सबसे मजबूत कार्यक्रम में प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि विपक्षी दल समान नागरिक संहिता के नाम पर वोट बैंक की राजनीति कर रहे हैं। इस अभियान के अंतर्गत प्रधानमंत्री ने कल देश भर में 543 लोकसभा क्षेत्रों के लगभग 10 लाख कार्यकर्ताओं को संबोधित किया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सरकारी ई बाजार पोर्टल जीईएम इंडिया के शीर्ष क्रेता विक्रेताओं को उनके उल्लेखनीय योगदान के लिए बधाई दी है। वाणिज्य और उद्योग मंत्री पीयूष गोयल के ट्वीट के जवाब में श्री मोदी ने कहा कि ऐसे प्रयास समृद्धि और आत्मनिर्भरता के लिए भारत की यात्रा को मजबूती प्रदान करते हैं। श्री पीयूष गोयल ने बताया था कि जीईएम इंडिया के शीर्ष प्रदर्शकों की पहचान कर उन्हें क्रेता विक्रेता गौरव सम्मान समारोह 2023 में पुरस्कृत किया गया है। इस वर्ष का क्रेता विक्रेता गौरव सम्मान स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय को मिला है। भारत का चालू खाता घाटा वित्तीय वर्ष 2022-23 के जनवरी से मार्च तक की अंतिम तिमाही में कम होकर एक अरब तीस करोड़ डॉलर हो गया। ये सकल घरेलू उत्पाद का शून्य दशमलव दो प्रतिशत है। रिजर्व बैंक के आंकड़ों के अनुसार ऐसा व्यापार घाटे के संतुलन और सेवाओं के निर्यात में मजबूत बढ़ोतरी की वजह से हुआ है। प्रवर्तन निदेशालय ने रियल एस्टेट डेवलपर सुपरटेक के प्रमुख आर के अरोड़ा को धन शोधन मामले में गिरफ्तार किया है। ये गिरफ्तारी उनके दिल्ली कार्यालय से हुई है। आर के अरोड़ा राष्ट्रीय रियल एस्टेट विकास परिषद के अध्यक्ष भी हैं। प्रवर्तन निदेशालय ने सुपरटेक ग्रुप और अन्य के खिलाफ धन शोधन निवारण अधिनियम के तहत उत्तर प्रदेश, दिल्ली और हरियाणा में दर्ज एफआईआर के आधार पर जांच शुरू की थी। विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर और फिलीपींस के विदेश मंत्री एनरिक ए मनालो कल द्विपक्षीय सहयोग पर भारत फिलीपींस संयुक्त आयोग की पांचवीं बैठक की सह अध्यक्षता करेंगे। एनरिक मनालो चार दिन की भारत यात्रा पर हैं। विदेश मंत्रालय ने कहा है कि इस यात्रा से भारत और फिलीपींस के बीच द्विपक्षीय संबंधों की व्यापक समीक्षा और इसे और अधिक मजबूत करने के उपाय तलाशने का अवसर मिलेगा। दोनों देश राजनीतिक, रक्षा, सुरक्षा, समुद्री सहयोग, व्यापार और निवेश, स्वास्थ्य और पर्यटन सहित कई क्षेत्रों में द्विपक्षीय संबंधों की समीक्षा भी करेंगे। भारतीय मूल की उपग्रह उद्योग विशेषज्ञ आरती होला मैनी को वियना में बाहरी अंतरिक्ष कार्यों के लिए संयुक्त राष्ट्र कार्यालय निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है। संयुक्त राष्ट्र महासचिव अंतोनियो गुतेरस ने कल उन्हें इस पद पर नियुक्त किया। पंजाब मूल की ब्रिटिश नागरिक आरती इटली की सिमोनिटा डी पिप्पो की जगह लेंगी। आरती होलामैनी का अंतरिक्ष क्षेत्र में 25 वर्ष से अधिक का पेशेवर अनुभव है। वे भारतीय उपग्रह उद्योग संघ के सलाहकार बोर्ड की सदस्य भी हैं।
रूस और वैगनर ग्रुप के बीच समझौता कराने वाले बेलारूस के राष्ट्रपति अलेक्जेंडर लुकाशेंको ने वैगनर प्रमुख एवगेनी प्रिगोजिन के बेलारूस पहुँच जाने की पुष्टि की है। रूसी राष्ट्रपति के लंबे समय के सहयोगी श्री लुकाशेंको ने बताया कि उन्होंने प्रिगोजिन को चेतावनी दी थी कि अगर वैगनर मॉस्को तक अपना मार्च जारी रखता है तो उसके सैनिकों को तबाह कर दिया जाएगा। राष्ट्रपति पुतिन ने गृह युद्ध रोकने के लिए अपनी सेना की सराहना की है। वैगनर ग्रुप के लड़ाकों को माफ कर दिया गया है, लेकिन ग्रुप से अपने भारी हथियार सौंप देने को कहा गया है। अफगानिस्तान में संयुक्त राष्ट्र सहायता मिशन ने कहा है कि तालिबान के सत्ता हासिल करने के बाद से तीन हजार सात सौ चौहत्तर नागरिक हताहत हुए हैं। एक रिपोर्ट के अनुसार अगस्त 2021 के मध्य से इस वर्ष मई तक एक हजार पंचानवे नागरिक मारे गए और दो हजार छह सौ उन्यासी घायल हुए हैं। इनमें से अधिकांश मौतें अत्याधुनिक विस्फोटक हथियारों के कारण हुई, जिनमें मस्जिदों, शिक्षण केंद्रों और बाजारों जैसे सार्वजनिक स्थानों में आत्मघाती बम विस्फोट शामिल है। इस रिपोर्ट में कहा गया है कि हालाँकि तालिबान के सत्ता संभालने के बाद से हथियारों की लड़ाई में गिरावट आई है, लेकिन इस्लामिक स्टेट की ओर से सुरक्षा की चुनौतियाँ लगातार बनी हुई हैं। ये समाचार आकाशवाणी से प्रसारित किए जा रहे हैं। ताजा समाचार जानने के लिए आप हमारे Twitter handle at A I R news Hindi को फॉलो कर सकते हैं। ये आकाशवाणी है। भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक दिल्ली के सिविल लाइंस स्थित मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के आधिकारिक आवास के पुनर्निर्माण में कथित प्रशासनिक और वित्तीय अनियमितताओं का विशेष लेखा परीक्षण करेंगे। उपराज्यपाल वीके सक्सेना ने मुख्यमंत्री आवास के पुनर्निर्माण में कथित वित्तीय अनियमितताओं के बारे में 24 मई को केंद्रीय गृह मंत्रालय को पत्र लिखा था। गृह मंत्रालय ने उपराज्यपाल के पत्र पर संज्ञान लेते हुए एक विशेष सीएजी लेखा परीक्षा की सिफारिश की थी। आम आदमी पार्टी ने इस फैसले की निंदा की थी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी शुक्रवार को दिल्ली विश्वविद्यालय के तीन नए भवनों की वर्चुअली आधारशिला रखेंगे। ये भवन प्रौद्योगिकी फैकल्टी, कंप्यूटर केंद्र और एक शैक्षणिक ब्लॉक के हैं। विश्वविद्यालय के कुलपति योगेश सिंह ने बताया कि प्रधानमंत्री मोदी विश्वविद्यालय के शताब्दी समारोह के समापन आयोजन में मुख्य अतिथि होंगे। मौसम विभाग ने इस सप्ताह पूरे गुजरात में हल्की से मध्यम वर्षा का अनुमान व्यक्त किया है। दक्षिणी गुजरात के नवसारी और वलसाड़ जिलों में बहुत तेज वर्षा की संभावना व्यक्त की गई है। राष्ट्रीय आपदा मोचन बल और राज्य आपदा मोचन बल ने किसी संभावित स्थिति से निपटने के लिए तैनाती योजना तैयार की है। गुजरात के विभिन्न भागों में आज सुबह से ही हल्की से मध्यम वर्षा हो रही है। हमारे संवाददाता ने बताया है कि गुजरात सरकार ने राज्य में मानसून की स्थिति को लेकर समीक्षा बैठक की है। सरकार ने सभी विभागों को सतर्क रहने को कहा है।
राहत आयुक्त आलोक कुमार पांडे की अध्यक्षता में राज्य आपातकालीन परिचालन केंद्र एसईओसी गांधीनगर में वेदर वॉच ग्रुप की बैठक आयोजित की गई, जिसमें राहत आयुक्त ने प्रदेश में मानसून की स्थिति की समीक्षा की। इस बैठक में सिंचाई विभाग के अधिकारियों ने बताया कि राज्य के 206 जलाशयों में से छह जलाशय हाई अलर्ट पर, तीन अलर्ट पर और एक चेतावनी पर है। एनडीआरएफ और एसडीआरएफ के अधिकारियों के मुताबिक मानसून बारिश की स्थिति से निपटने के लिए तैनाती योजना तैयार की गई है और सभी टीमों को अलर्ट मोड पर रखा गया है। इस बैठक में कृषि, स्वास्थ्य, वन, तटरक्षक, इसरो, ऊर्जा, मत्स्य पालन, सड़क और भवन, जीएसआरटीसी, वायुसेना, बीएसएफ, खाद्य और नागरिक आपूर्ति के अधिकारी भी उपस्थित थे। भरत देवमणि, आकाशवाणी समाचार, अहमदाबाद।
लद्दाख में दो दिनों का वार्षिकहेमिस मठ महोत्सव हेमिस सेचू हर्षोल्लास से मनाया जा रहा है। गुरु पद्म संभव की जयंती के उपलक्ष्य में प्रार्थना सभा, मुखौटा नृत्य और थंका यानी भित्ति चित्र प्रदर्शनी का आयोजन किया जा रहा है। सदियों पुराना ये महोत्सव विदेशी पर्यटकों के लिए प्रमुख आकर्षण है। भारत ने आज दक्षिण कोरिया के बुसानमें एशियाई कबड्डी चैंपियनशिप 2023 में जापान को बासठ अठारह से हराकर तीसरी जीत दर्ज की है। सचिन तंवर ने जापान पर 44 अंकों की जीत के साथ खेल को भारत के पक्ष में समाप्त किया। भारतीय टीम ने तीन में से तीन मैच जीतकर अपनी जीत का सिलसिला बरकरार रखा है। पुरुष कबड्डी चैंपियनशिप के पहले दिन कल भारत का मुकाबला कोरिया और चीनी ताइपे से हुआ था। चार दिन की चैंपियनशिप में भारत, ईरान, कोरिया गणराज्य, जापान, चीनी ताइपे और हांगकांग सहित कुल छह देश भाग ले रहे हैं। और अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। केंद्र ने बिजली क्षेत्र में सुधारों की गति तेज करने के लिए बारह राज्यों को वित्तीय सहायता उपलब्ध कराई। वायुसेना प्रमुख वी.आर. चौधरी ने संभावित युद्धों से मुकाबले के लिए विकसित दृष्टिकोण का आह्वान किया। राष्ट्रीय अन्वेषण अभिकरणने प्रवीण नेतारू हत्याकांड के सिलसिले में फरार तीन संदिग्धों के घरों पर बेंगलुरु में छापेमारी की। क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटीरैंकिंग में आईआईटी बाम्बे भारत में शीर्ष पर और विश्व में एक सौ उनचासवें स्थान पर। लद्दाख में वार्षिकहेमिस मठ महोत्सव धार्मिक आस्था और उल्लास के साथ आरंभ और दक्षिण कोरिया के बुसानमें एशियाई कबड्डी प्रतियोगिता में भारत ने जापान को बासठ अठारह से हराया। इसके साथ ही दोपहर समाचार का ये अंक समाप्त हुआ। नमस्कार।